किंग फिशर इस बर्ड को तो आप जानते ही होंगे क्या आपको पता है कि इस बर्ड ने जैपनीज इंजीनियर्स को बुलेट ट्रेंज में लंबी चली आ रही प्राब्लम जिसे सौनिक भूम कहते हैं को रिड्यूस करने में काफी मदद की थी बुलेट ट्रेंज की शुरुवाती डिजाइन के चलते जब ये ट्रेंज किसी टैनल से निकलती थी तो हाई प्रेशर वेब जो कि किसी गंसौट जैसा होता था क्रियेट करती थी और 400 मीटर के रेंज में रह रहे लोगों को बुरी तरह से एफेक्ट करती थी लेकिन 1997 में जैपनीज एक नए डिजाइन पे काम करते हैं जिससे की ट्रेंड की स्पीड कम नहीं हुई और बुलेट ट्रेंज काफी शान्थ भी हो गई इन्हों ने किंग फिशर को अब्जर्व किया जो कि 40 किलो मिटर पर आर की स्पीड से हावा से पानी में डाइव लगाती थी वो भी बिना किसी स्प्लैश के जस्ट बिकॉज अब देर स्ट्रीम लाइंड शेप इसके बाद इंजिनियर्स ने बुलेट ट्रेंड के कई सारे हेड शेप पर काम किया और मल्टिपल टेस्ट के बाद जो शेप किंग फिशर की चोंच से इंस्पायर था उसने सबसे बेस्ट रिजल्ट्स प्रोड्यूस किये और इसके साथ नेचर से इंस्पायर होकर जैपान ने अपनी दसकों से चलिया रही प्राबलम को सॉल्व कर ल